कॉरोना के इस टाइम पिरियड में इस तरह के ओनलाइन इवेंट्स शायद यही एक न्यू नॉर्मल बनते जा रहा है। लेकिन ये भी इनसान की सबसे बड़ी ताकत होती है कि वो हर मुश्किल से बहार निकलने का रास्ता बना ही लेता है। आज भी हमें जहां एक तरफ इस वाइरस से लड़ने के लिए सक्त कदम उठाने हैं बहीं दूसरी तरफ एकोनोमी का भी ध्यान रखना है। हमें एक तरफ देश वाजियों का जीवन भी बचाना है तो दूसरी तरफ देश की अर्थे वबस्ता को भी स्टेबिलाइज करना है, स्पीड अप करना है। इस सिचुएशन में आपने गेटिंग ग्रोथ बैक इस बात को प्राथविक्ता दिये हैं और निश्चित तोर पर इसके लिए आप सभी भारतिय उद्योग जगत के लोग बधाई के पात रहें। बलकि मैं तो गेटिंग ग्रोथ बैक से आगे बढ़कर ये भी कहूंगा कि यस, यस, वी विल डेफिनेटली गेट अवर ग्रोथ बैक। आप लोगों मैं से कुछ लोग सोक सकते हैं कि संकट की इस गड़ी में मैं इतने कॉन्फिनेंस से ये कैसे बोल सकता हूँ। मेरे इस कॉन्फिनेंस के कई कारण है। मुझे भारत की केपबिलिटीज और क्राइसिस मेनेजमेंट पर बहुत भरोसा है। मुझे भारत के टैलेंट और टेकनलोजी पर भरोसा है। मुझे भारत के इनोवेशन और इंटलेक्ट पर भरोसा है। मुझे भारत के फार्मर्स, एसमेज, अंत्रप्रणर्स पर भरोसा है और मुझे भरोसा है इंडिस्ट्री के लीडर्स पर आप सभी पर इसलिए मैं कह रहा हूँ यस वी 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 गेट अर गोथ बैक, इंडिया वी गेट इस गोथ बैक